Student of 10th class, today we will do question number 12 of exercise 10.2. A triangle ABC is drawn to circumscribe a circle. ABC एक ट्रायंगल है जिसके अंदर क्या है, एक सर्कल है ऑफ रेडियस 4, 4 रेडियस का, such that BD and CD into which BC divided by the point contact D, length 8 and 6 centimeter. जो BC साइड है वो D से डिवाइडेड है, BD 8 है और CD आपकी क्या 6 centimetre respectively. Find the side A B, A B side की हमें लेंथ फाइंड करनी है। यहाँ पे देखिए ये मैंने डायग्राम बनाया है, ये हमें रेडियस ओडी गिवन थी डायग्राम में, आप इसकी ये वाली रेडियस भी ले लोगे यहाँ से, ओ एफ और ओ ये भी सभी क्या हुई रेडियस है तो 4 होंगी। आप देखिए सी डी और एफ ई इक्वल होंगी, कितनी होंगी 6, और जितनी बी डी है उतनी बी ही हो, होगी कितनी है 8 सेंटीमीटर, क्योंकि जो टेंजेंट होती है वो इक्वल होती है। लेट कीजिए इनको एक्स तो ये दोनों इक्वल होंगी। लेट ए एफ को हमने क्या किया है एक्स, तो ए ई भी आपकी क्या होगी एक्स, क्योंकि ये क्या है टेंजेंट है फ्रॉम ए पॉइंट से। सिमिलरली सी डी हमें क्या गिवन है 6, तो F C, C F B हमारी क्या, सी डी 6 है तो सी एफ बी क्या होगी, सी एफ होगी 6 सेंटीमीटर। रीजन आप दोगे tangent from point, tangent from point C. यहाँ पे देखिए बी डी हमारी क्या है 8 सेंटीमीटर है, तो बी ई भी हमारी क्या होगी 8 सेंटीमीटर। रीजन आप दोगे जो टेंजेंट है फ्रॉम बी पॉइंट से इक्वल होता है। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले ए बी साइड, जो हमारी पूरी ए बी क्या हो गई एक्स प्लस में 8, और मैंने इस साइड को क्या लेट किया है ए। सिमिलरली बी जो हमारी साइड है ए बी के बाद बी सी, इसका नाम मैंने क्या दिया बी सी, इसकी लेंथ क्या हो गई 6 प्लस में 8 is equal to 14। A B B C. Next C side को मैंने नाम दिया सी ए को, सी आपकी क्या होगी 6, वो थी आपके एक्स प्लस 8, ये 14 और ये 6 प्लस में एक्स यानी x plus 6। Now perimeter of triangle A B C, P B D perimeter of triangle A B C complete का पैरामीटर क्या होता है A plus B plus C, तीनों साइड का sum. A side which is x plus 8, B side which is 14, plus में सी साइड आपकी क्या है एक्स प्लस में 6, तीनों साइड के सम को हम पैरामीटर बोलते हैं। तो ये आपका पी आ जाएगा टू एक्स प्लस में ट्वेंटी एट और टू हम कॉमन निकाल लेंगे, एक्स प्लस में फोर्टीन आ गया हमारा पी। एस निकालती हूँ, एस क्या होता है पी बाई टू, इसको मैं पी को टू से डिवाइड करती हूँ तो ये आपका आ जाएगा टू से टू कैंसिल होके एक्स प्लस फोर्टीन। हम एस निकाल चुके हैं, पी निकाल चुके हैं, अब निकालोगे आप area of triangle A B C. तो यहाँ पे by Heron's formula, Heron's formula आप अप्लाई करोगे, you know that area of triangle A B C square root S, S minus first side, S minus second side and S minus third. A B C तीनों साइड को रिस्पेक्टिवली सब्ट्रैक्ट कीजिए। एस आपका क्या है एक्स प्लस फोर्टीन, फिर एक्स प्लस फोर्टीन में से हम क्या सब्ट्रैक्ट करेंगे, second side first side A, ये माइनस करोगे तो माइनस का एक्स और माइनस का एट हो जाएगा। फिर एक्स प्लस फोर्टीन जो एस की वैल्यू है, सेकंड साइड किसको माइनस करोगे फोर्टीन को, फिर third side x plus fourteen में से माइनस करेंगे, ये आपकी क्या है सी है एक्स प्लस सिक्स, यानी माइनस का एक्स माइनस का सिक्स हो जाएगा। इसको सोल्व कीजिए, इस एक्स प्लस फोर्टीन को सेम एज इट इज रखिए, एक्स से एक्स कैंसिल होके कितना रह जाएगा सिक्स, यहाँ पे फोर्टीन से फोर्टीन कैंसिल होके एक्स, यहाँ पे एक्स से एक्स कैंसिल होके क्या रह जाएगा एट। जो हमारा एरिया है ये आपका होगा यहाँ पे एट सिक्स जा फोर्टी एट एक्स, ये यहाँ पे एक्स प्लस फोर्टीन इंटू में फोर्टी एट एक्स। जो हमारा एरिया है ट्रायंगल एबीसी का ये आ चुका है, इसको हमने इक्वेशन फर्स्ट मान लिया। अब देखिए इस ट्रायंगल को एरिया एबीसी का मैंने हीरोन्स फॉर्मूला से निकाला है। एक मेथड और हम लगाएँगे, पूरे ट्रायंगल एबीसी का एरिया कैसे आएगा, triangle AOB, triangle BOC, triangle COA, तीनों जो ट्रायंगल हैं इनके एरिया को मैं प्लस कर दूँगी तो एबीसी का आ जाएगा। और इस एओबी का एरिया कैसे निकलेगा, इसका बेस क्या है एक्स प्लस एट और हाइट क्या है फोर। सिमिलरली इसका बेस फोर्टीन, हाइट क्या है फोर, इसका बेस एक्स प्लस सिक्स और हाइट क्या है आपकी फोर। यहाँ पे देखिए मैंने तीनों साइड की लेंथ यहाँ पे लिख रखी है, first side, second side, third side और हाइट क्या है फोर। ये हमारी equation first. Now area of triangle ABC कैसे होगा, एरिया ऑफ तीनों ट्रायंगल के एरिया का हम सम करेंगे। यहाँ पे देखिए एओबी का वन बाय टू, एओबी का जो बेस है ए बी वो क्या है एक्स प्लस एट इंटू में हाइट क्या है इसकी फोर, क्योंकि ये फॉर्मूला होता है One by two base multiply में हाइट, ये आपका फॉर्मूला है। प्लस में इस ट्रायंगल का area one by two, B C इसका बेस है फोर्टीन एंड हाइट इसकी क्या है four. Similarly one by two A C इसकी क्या है एक्स प्लस सिक्स, इस पे ब्रैकेट लगाना इंटू में फोर। ये टू जा और ये भी टू जा और ये भी टू जा, तो यहाँ पे पूरे में टू कॉमन आ जाएगा। यहाँ पे क्या रह गया एक्स प्लस एट प्लस में यहाँ से टू कॉमन आ गया तो फोर्टीन, प्लस में यहाँ से टू कॉमन आ गया तो x plus six. Now solve it, two बाहर रखिए, x and x two x और एट सिक्स फोर्टीन और फोर्टीन ट्वेंटी एट। यहाँ से आप टू कॉमन निकालोगे, टू ऑलरेडी है और टू आपका यहाँ पे आ गया, ये आपका क्या रह गया एक्स प्लस फोर्टीन। यहाँ पे देखिए टू टू जा four x plus fourteen which is equation two. One equation में भी आपका क्या था area of triangle ABC, second में भी क्या है area of triangle ABC. Now from one and two दोनों इक्वेशन को इक्वल पुट करोगे, ये आपका क्या आया है एक्स प्लस फोर्टीन इंटू में forty eight x is equal to four into में एक्स प्लस फोर्टीन। तो बोथ साइड में क्या कर दूंगी यहाँ पे स्केयरिंग, स्केयरिंग आप बोथ साइड करोगे स्क्वायर रूट को खत्म करने के लिए, स्केयरिंग बोथ साइड, यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा एक्स प्लस फोर्टीन इंटू में forty eight x, similarly four की square sixteen and x plus fourteen की हो जाएगी स्केयरिंग। यहाँ पे x plus fourteen one power और यहाँ पे टू, यहाँ पे रह गया फोर्टी एट एक्स, यहाँ पे सिक्सटीन इंटू में एक्स प्लस फोर्टीन, सिक्सटीन पे वन जा, सिक्सटीन पे थ्री जा, यहाँ पे आपका रह गया थ्री एक्स, एक्स प्लस में फोर्टीन एक्स यहाँ पे आके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा two x is equal to fourteen, तो एक्स आपका क्या आ गया सेवन। तो यहाँ पे देखिए हमें किस साइड की लेंथ निकालनी है, बी सी हमें गिवन थी, हमें ए बी और ए सी की निकालनी है। ए बी, ए बी हमारी किसके इक्वल है x plus eight and we have find x is seven plus eight, तो कितनी आ जाएगी फिफ्टीन सेंटीमीटर आपकी ए बी साइड आ गई है। आल्सो आपको क्या निकालनी है ए सी या सी आप कुछ भी कह सकते हो, which is x plus six, seven plus six is thirteen centimetre. Now your sum is complete.